राधे राधे एवरीवन, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि जन्माष्टमी के दिन हमें लड्डू गोपाल जी का किस तरीके से श्रृंगार करना चाहिए, कैसे उनकी सेवा करनी चाहिए। तो देखिए, लड्डू गोपाल जी का सुबह सवेरे हमें उनको इसी तरीके से जगाने के बाद में दूध का भोग आप लगा दें, उसके बाद में उन्हें पंचामृत से स्नान ज़रूर कराएँ। जन्माष्टमी के दिन हमें दो बार लड्डू गोपाल को पंचामृत से स्नान कराना चाहिए। दो बार नहीं करा पा रहे हैं तो कम से कम एक बार दिन में या फिर रात में आप पंचामृत से स्नान ज़रूर कराएँ। तो यहाँ पर कच्चे दूध से, दही से और यहाँ पर शहद, दूध, दही, शहद, घी और शक्कर से हम स्नान कराएंगे। पंचामृत आप इकट्ठा बना सक करके भी करा सकते हैं, अलग-अलग चीज़ों को ऐसे चढ़ा करके भी स्नान करा देंगे। तो इससे क्या होगा कि बहुत ही सुंदर सी चमक आ जाती है हमारे लड्डू गोपाल जी में। और आज उनका जन्मदिन है, जन्माष्टमी के दिन उनका जन्मदिन होता है तो बहुत ही स्पेशल डे होता है। तो उन्हें देखिए लड्डू गोपाल जी को पैम्पर करना बनता ही है। तो देखिए बहुत सुंदर से उसके बाद में हमने जल से स्नान करा दिया है, कितनी सुंदर सी चमक आ गई है, एकदम सोने की तरह हमारे लड्डू गोपाल जी चमक चुके हैं। उसके बाद में कोरे वस्त्र पहनाए जाते हैं। नए हमें ड्रेस लानी होती है लड्डू गोपाल जी की, तो दो ड्रेस तो हमें ज़रूर लानी चाहिए जन्माष्टमी के लिए। अच्छे से पोंछ दें, चाहे तो आप हल्की सी इत्र की मालिश भी कर सकते हैं। तो आज मैं ये ड्रेस पहनाने वाली हूँ। तो ये देख सकते हैं स्काई ब्लू और पिंक कलर कॉम्बिनेशन में ये ड्रेस है और बहुत सुंदर ये ड्रेस है। उसके बाद में आप नई ज्वेलरी लेकर के आएँ, लड्डू गोपाल जी का नई ज्वेलरी से श्रृंगार करें। दो टाइम आप नए वस्त्र नहीं पहना पा रहे तो कोई बात नहीं, एक समय तो हमें कोरे नए वस्त्र ज़रूर पहनाने हैं। और उसके अलावा जो भी आप डे, डेली में मतलब आपके पास पहले से जो वस्त्र रखे हो ना, उनको गंगा जल आदि का छींटा दे करके साफ़ करके आप उन्हें भी पहना सकते हैं। लेकिन एक ड्रेस तो कंपलसरी है नहीं पहनानी। तो सुंदर सी ज्वेलरी पहनाएं और एक जोड़ा जो ज्वेलरी है वो हमें नहीं पहनानी है। बाकी दिन में आप इस तरीके से कोई भी जो ज्वेलरी आपके पास हो वो भी आप पहना सकते हैं। तो बहुत अच्छे से हमें श्रृंगार करना है और तुलसी की माला आप ज़रूर पहनाएं लड्डू गोपाल जी को। वैजंती माला भी बहुत ही प्रिय होती है, वो भी आप पहना सकते हैं। सुंदर सुंदर से कड़ूले पहनाएं, पैरों में पायल पहनाएं और पैंजनिया, कम करदनी, जो भी जितनी भी ज़्यादा से ज़्यादा हो सके वो आप लड्डू गोपाल जी का आज के दिन श्रृंगार करें। क्योंकि जन्माष्टमी के दिन हम जितना सुंदर श्रृंगार अपने गोपाल जी का करते हैं उतना ही ज़्यादा हमारे जीवन में भी सौंदर्य आता है और सुख समृद्धि आती है और हमें भगवान की भक्ति मिलती है। तो ऐसे देखिए ज्वेलरी पहना दें। और मैं यहाँ पर आज विग भी लगा रही हूँ सुंदर सा रूप देने के लिए। उसके बाद में पगड़ी पहना दें, मुकुट पहना दें और मोर पंख ज़रूर लगाएं आज के दिन लड्डू गोपाल जी को। और उनकी बांसुरी ज़रूर उनके पास में रखें।
तो आप देखिए ओरिजिनल बांसुरी आज की पूजा में ज़रूर रखनी है। जो बजने वाली बांसुरी होती है ना, बांस वाली बांसुरी जो होती है, वो भी पूजा में आप आज के दिन ज़रूर रखें। घर में एक बांसुरी वो होनी ही चाहिए लड्डू गोपाल जी के पास में। उसके बाद में सुंदर सा श्रृंगार करने के बाद में हमें इत्र लगा देंगे और बहुत ही सुंदर सा, यानी कि देखिए बिना इत्र के तो श्रृंगार अधूरा माना जाता है। श्रृंगार करने के बाद आईने की सेवा आप ज़रूर लड्डू गोपाल जी को दे दें। तो देखिए सुंदर सा मैंने श्रृंगार कर दिया है। आपको आज का ये मेरे लड्डू गोपाल जी का श्रृंगार कैसा लगा प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। और अगर आज का ये वीडियो आपको थोड़ा भी पसंद आया तो प्लीज़ प्लीज़ वीडियो को लाइक करना। और हम हिंदू महिलाएं किस तरीके से अपने घर में तीज त्यौहार व्रत पूजन करती हैं ये जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना और लाइक भी ज़रूर करना। और कमेंट बॉक्स में हैप्पी जन्माष्टमी सभी लिखना फ्रेंड्स। आप सभी को जन्माष्टमी की बहुत बहुत शुभकामनाएं। Happy Janmashtami friends, Radhe Radhe.